Hello friends, welcome to our channel Life Skills All in One. कैसे हैं आप? आज मैं आपके लिए लाई हूँ PENSIONERS के लिए, RETIREES के लिए जो बैंक में डीए का इंक्रीज मिलेगा पेंशन में FEBRUARY 2022 से लेकर JULY 2022 तक।
अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए ताकि आपको फर्दर नोटिफिकेशंस हमारे वीडियोस की मिलती रहें।
OCTOBER का CPI रिलीज हो गया है, जो कि नवंबर के लास्ट डे होता है लेबर ब्यूरो की तरफ से, और इससे पहले वाले महीनों का पहले ही रिलीज हो चुका है। तो चार महीने का तो हमारे पास एक्चुअल फिगर है और दो महीने की हम एक्सपेक्टेड लेकर हम ये देख पाएंगे कि हमारा टोटल इंक्रीज कितना होगा। और ये मैंने हर एक सेटलमेंट के हिसाब से ही कैलकुलेट करा है, जिसको पूरी वीडियो देखने पर ही आपको पता चलेगा कि आप किस ब्रैकेट में आते हैं, किस दायरे में आते हैं। जब आप रिटायर हुए हैं उस समय कौन सा सेटलमेंट हुआ था, उस हिसाब से आप अपना देख पाएंगे। तो ये पूरी वीडियो देखने के बाद ही आप किस दायरे में आते हैं ये आप जान पाएंगे। चलिए अब हम कैलकुलेशन देखते हैं। जैसा कि हम सबको पता है, consumer price index industrial workers के लिए जो बेस ईयर है अब 2016 हो गया है, जो कि इज इक्वल टू 100 माना जाता है। पहले ये 2001 था ईयर। ये देखिए सितंबर 2021 की फिगर जो रिलीज हुई 123.30 था इंडेक्स। अब OCTOBER में 124.90 हुआ है। काफी बड़ा जंप देखने को मिला है। महंगाई बढ़ी है इसलिए। ये देखिए JULY में जो हमारा इंडेक्स था 122.80 था, अगस्त में 123 था, सितंबर में 123.30 था और OCTOBER में 124.90 हो गया। इसकी जो हमारी मल्टीप्लिकेशन फिगर रहेगी वो 2.88 से है। इसको हमने जब 122.80 को 2.88 से मल्टीप्लाई करा तो फिगर आई 353.66। ऐसे ही ये सारी फिगर्स हमने मल्टीप्लाई कर ली और हमारे ये छह महीने का CPI फिगर आ गया। नवंबर में मैंने सिर्फ इंक्रीज लिया है 0.6% का, जो कि आपने देखा इससे पहले 1.6 का इंक्रीज हुआ है। और मैंने ऐसे ही दिसंबर में भी लोअर साइड पे लेकर 0.5 परसेंट का इंक्रीज ही लिया है। तो अब हमारी ये छः महीने की CPI फिगर आ गई, जिसका टोटल है two one four seven point zero four. इस छः महीने की हम एवरेज निकाल लिया करते हैं, जो कि आएगी three fifty seven point eight four. इसका जो हमारा कन्वर्शन फैक्टर रहता है 4.63 एंड 4.93 से मल्टीप्लाई करेंगे। तो हमारे जो टोटल पॉइंट्स आ जाते हैं 8168.02। Now total point comes as 8168.02। तो ये हर एक सेटलमेंट में हमारे पॉइंट्स तो इतने ही रहेंगे। अब हमें देखना है कि हमें कितने पॉइंट्स इसमें से लेस करने हैं 11th BPS में, जो कि 6352 पॉइंट्स जो थे ये हमारे डीए के, ये हमारे बेसिक में मर्ज हो गए थे, इसीलिए तो बेसिक बढ़ जाती है। तो हमारे इसको लेस करने से पॉइंट्स बच गए 1816.02। अब हमें स्लैब बनाने के लिए फोर पॉइंट्स का एक स्लैब बनता है, तो हमने इसको डिवाइड कर लिया फोर से, तो हमारे स्लैब्स आ गए 454.01। अब हम परसेंटेज देखते हैं। जो हमारी 11th BIPARTITE SETTLEMENT में एक स्लैब की परसेंटेज आई थी वो 0.07% आई थी। तो हमारी टोटल परसेंटेज जो इंक्रीज हो गई बेसिक की वो 31.78% है, जो कि अब हम देखेंगे कि ये छः महीने में हमारी कितनी इंक्रीज हुई। इससे पहले हमारी परसेंटेज थी 27.79%, जो कि अब 31.78 से हम जब लेस करते हैं तो ये बन जाती है 3.99%। तो ये एक अच्छा भारी भरकम इंक्रीज है जो हमें अपनी बेसिक में देखने को मिलेगा और इतने से हमारी पेंशन बढ़ जाएगी। अब हम बात करते हैं जो रिटायरीज एक ग्यारह सतानवे से लेकर इकतीस दस दो हज़ार दो के बीच में रिटायर हुए। अब ये फिगर तो सेम रहेगी, मैंने जैसा कि आपको बताया कि टोटल पॉइंट्स जो रहेंगे eight one six eight point zero two रहेंगे। अब जो हमारा सेवन्थ BIPARTITE SETTLEMENT था, ये जो डीए में पॉइंट्स मर्ज हुए थे वो 1684 थे, तो हम 1684 पॉइंट्स को इसमें से लेस कर देंगे तो हमारे जो पॉइंट्स बच जाएँगे 6484 बच जाएँगे। इसको हम चार से डिवाइड करेंगे स्लैब्स बनाने के लिए, तो 1621.01 स्लैब्स होंगी। अब हम देखते हैं कि कितना इंक्रीज हमारा परसेंटेज होगा बेसिक में। अब expected DA percentage at the rate of point two zero percent, जो कि हमारा सेटल हुआ था पॉइंट टू जीरो परसेंट की एक स्लैब रहेगी सेवन्थ BPS में। तो हमारी हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो three twenty four point ट्वेंटी आ जाती है हमारी स्लैब परसेंटेज। तो अब जो total DA will be three twenty four point two zero percent as per seventh BPS. तो हमारा जो बेसिक के ऊपर three twenty four point two zero percent रहेगा, जो कि हमारा टोटल इंक्रीज है डीए का। इस तरह फिगर है एक ग्यारह दो हज़ार दो से लेकर इकतीस दस दो हज़ार सात तक जो रिटायर हुए उनके लिए। तो हमारे पॉइंट्स थे eight one six eight point zero two. अब इसमें से लेस करेंगे हम double two double eight points, जो कि एट्थ बीपीएस में डीए जो मर्ज हो गया था बेसिक में। तो अब इसको लेस करने से हमारे पॉइंट्स आ गए five eight eight zero point zero two. अब स्लैब बनाने के लिए हमने फोर से डिवाइड कर दिया, वन फोर सेवन ज़ीरो स्लैब्स आ गए। अब हमारी परसेंटेज हम देखेंगे, expected DA percentage at the rate of point one eight percent. आप देख रहे हैं कि ये परसेंटेज हमारी धीरे धीरे घटती जा रही है। क्या करें, अब जो सेटलमेंट हुआ है उसी हिसाब से ही हमें कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। तो अब हमारे जो परसेंटेज इंक्रीज हो जाएगी 264.60%, जो total DA will be increased as 264.60% as per 8th BPS. Now we'll see expected DA of bankers retired between 1/11/2077 to 31st October 2012. तो ये हमारी फिगर तो ये सेम रहेगी। हमारे पॉइंट्स आ गए हैं eight one six eight point zero two. इसमें से जो हम पॉइंट्स लेस करेंगे two eight three six points less करेंगे तो हमारे पॉइंट्स आ जाएंगे five three three two point zero two, जो कि नाइन्थ बीपीएस में हमें two eight three six points जो डीए मर्ज हो गया था बेसिक में। अब हम स्लैब्स बनाएंगे इसको फोर से डिवाइड करके, तो ये बनते हैं वन ट्रिपल थ्री स्लैब्स। तो अब परसेंटेज जो रहेगी हमारी expected DA percentage at the rate of point one five percent, ये आप देख रहे हैं कैसे घटती जा रही है, पॉइंट टू फिर पॉइंट वन एट फिर पॉइंट वन फाइव, नेक्स्ट में पॉइंट वन जीरो हो जाएगी, और 11th BIPARTITE SETTLEMENT में तो इन्होंने पॉइंट जीरो सेवन ही कर दी। तो हमारी अब परसेंटेज जो रह गई one ninety nine point nine five percent, तकरीबन टू हंड्रेड परसेंट ऑफ हमारा बेसिक का जो है वो डीए हो जाएगा इस हिसाब से। अब हम देखते हैं expected DA of bankers retired between first November 2012 to thirty first October 2017। तो हमारी एवरेज पॉइंट्स 357.84 है।
और हमारे इसको multiply with conversion factor 4.63 and 4.93 करने से हमारे टोटल पॉइंट्स आ गए 8168.02। तो हमारे जो टेंथ BPS में डीए मर्ज हो गया था बेसिक में, वो था ट्रिपल फोर जीरो, हमने इसको लेस कर दिया थ्री सेवन टू एट आ गया। अब इसको हम फोर से डिवाइड करेंगे टोटल स्लैब्स बनाने के लिए, ये बनेंगे nine thirty two point zero one. Expected DA percentage at the rate of point one zero percent, जो कि आ गई ninety three point two zero percent. तो टेंथ BPS में हमारा total DA will be ninety three point two zero percent as per tenth BPS. Eleventh का मैंने आपको बता ही दिया। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.